मेन डिक्टेशन शुरू होगी पाँच सेकंड बाद। दिनांक 19 अप्रैल 2010 और 27 अगस्त 2010 के आदेशों के विरुद्ध निर्देशित है, जिसके तहत उच्च न्यायालय ने अपीलकर्ता द्वारा दायर पराक्रम्य लिखत अधिनियम अठारह सौ इक्यासी की धारा 138 के तहत 40 विभिन्न शिकायतों को रद्द कर दिया है। फुल स्टॉप। उत्तरदाताओं के विरुद्ध विनोद तन्ना एवं अन्य मामले में इस न्यायालय के निर्णय पर भरोसा करते हुए फुल स्टॉप। बनाम जहीर सिद्दीकी और अन्य फुल स्टॉप सात एस सी सी पाँच चार एक। उच्च न्यायालय ने यह विचार किया है कि इस आधार पर चेक का अनादर करना कि चेक जारी करने वाले के हस्ताक्षर बैंक के पास उपलब्ध नमूना हस्ताक्षरों से मेल नहीं खाते हैं, धारा के दंडात्मक प्रावधानों को आकर्षित नहीं करेगा। फुल स्टॉप। पराक्रम्य लिखत अधिनियम की धारा 138। उच्च न्यायालय के अनुसार धारा 138 के प्रावधान केवल उन मामलों में लागू होते हैं जहां चेक बाउंस हो जाता है, क्योंकि चेक जारीकर्ता द्वारा बनाए गए खाते में जमा धनराशि चेक राशि का भुगतान करने के लिए अपर्याप्त है या चेक राशि अधिक है। बैंक के साथ किए गए समझौते द्वारा भुगतानकर्ता द्वारा रखे गए खाते से भुगतान की जाने वाली राशि की व्यवस्था की गई है। फुल स्टॉप। उच्च न्यायालय के अनुसार इस आधार पर चेक का अनादर करना कि चेक जारीकर्ता के हस्ताक्षर बैंक के पास उपलब्ध नमूना हस्ताक्षरों से।
मेल नहीं खाते हैं, इन दोनों में से किसी भी आकस्मिकता में नहीं आता है जिससे उत्तरदाताओं के खिलाफ मुकदमा कानूनी रूप से अस्वीकार्य हो जाता है फुल स्टॉप इससे पहले कि हम पक्षों के विद्वान वकीलों द्वारा बाद में प्रस्तुत किए गए तर्कों के गुण दोष पर ध्यान दें, हम उस तथ्यात्मक पृष्ठभूमि को संक्षेप में बता सकते हैं जिसमें विवाद उत्पन्न होता है फुल स्टॉप पैरा अपीलकर्ता एक स्वामित्व वाली फर्म है जो रसायनों की बिक्री में लगी हुई है फुल स्टॉप इसने पिछले कुछ वर्षों में प्रतिवादी कंपनी को उस संबंध में जारी किए गए विभिन्न चालानों और बिलों के विरुद्ध नेफ्थलीन रसायन की आपूर्ति की है फुल स्टॉप अपीलकर्ता का मामला यह है कि अपीलकर्ता के खाते की किताबों में प्रतिवादी कंपनी के नाम पर एक चालू खाता खोला गया था जिसमें आपूर्ति की गई वस्तुओं का मूल्य मानक लेखांकन अभ्यास के अनुसार समय समय पर डेबिट किया गया था फुल स्टॉप अपीलकर्ता के अनुसार चार करोड़ इक्यानवे लाख इक्यानवे हजार पैंतीस रुपये की राशि प्रतिवादी कंपनी के खिलाफ पूर्व की लेखा पुस्तकों में बाद की आपूर्ति के लिए बकाया थी फुल स्टॉप अपीलकर्ता का आगे का मामला यह है कि प्रतिवादी कंपनी ने उपरोक्त राशि के भुगतान के लिए अपने अधिकृत हस्ताक्षरकर्ताओं के हस्ताक्षर के तहत कई पोस्ट डेटेड चेक जारी किए फुल स्टॉप प्रस्तुत किए जाने पर इनमें से कई चेक उस बैंक द्वारा अनादृत कर दिए गए जिस पर चेक जारी किए गए थे, इस आधार पर कि चेक जारी करने वालों के हस्ताक्षर अधूरे थे या कोई छवि नहीं मिली थी या हस्ताक्षर मेल नहीं खाते थे फुल स्टॉप पैरा।
अपीलकर्ता ने उत्तरदाताओं को धारा 138 के तहत भेजे गए वैधानिक नोटिस के संदर्भ में अनादरण के बारे में सूचित किया और उनसे चेक द्वारा कवर की गई राशि का भुगतान करने के लिए कहा। फुल स्टॉप यह सामान्य आधार है कि चेक द्वारा कवर की गई राशि का भुगतान उत्तरदाताओं द्वारा नहीं किया गया था। हालांकि उत्तरदाताओं के अनुसार कंपनी ने दिनांक 30 बारह 2008 को एक पत्र द्वारा अपीलकर्ता को अधिदेश में बदलाव के बारे में सूचित किया था और अपीलकर्ता से चेक वापस करने का अनुरोध किया था। फुल स्टॉप नए चेक के बदले में यह भी विवाद में नहीं है कि बैंक के नए आदेश के अनुसार अधिकृत हस्ताक्षरकर्ताओं द्वारा हस्ताक्षरित नए चेक अपीलकर्ता को कभी भी जारी नहीं किए गए थे, क्योंकि ऐसे चेक जारी करने की पेशकश खातों के निपटान के अधीन थी, जो कि के अनुसार थी। प्रतिवादी को निवर्तमान अधिकृत हस्ताक्षरकर्ताओं द्वारा भ्रमित किया गया है। फुल स्टॉप मामले की कुल मिलाकर बात यह है कि उत्तरदाताओं को नोटिस दिए जाने के बावजूद चेक का भुगतान नहीं हुआ, जिसकी परिणति धारा 138 के तहत उत्तरदाताओं के खिलाफ 40 अलग अलग शिकायतें दर्ज करने के रूप में हुई। फुल स्टॉप विद्वान ट्रायल कोर्ट के समक्ष प्रक्रम में लिखित अधिनियम का, जिसने अपराध का संज्ञान लिया और प्रतिवादियों को उनकी उपस्थिति के लिए सम्मन जारी करने का निर्देश दिया। फुल स्टॉप समाप्त।